अगर आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं, तो आपको कुछ सिंपल शब्द और उनके अर्थ जरूर पता होने चाहिए. बॉरो, उधार लेना, you can borrow a pen from me. आप मुझसे पेन उधार ले सकते हैं, lend, उधार देना, I will lend you some money in terms of need, जरूरत पढ़ने पर मैं तुम्हें कुछ रुप्ले उधार में दे दूँगा. वेट, प्रतीक्षा करना, I will wait for the sale to buy clothes. मैं कपड़े खरीदने के लिए sale का इंतजार करूँगी. बाव डाउन, नीचे जुपना, he refused to bow down before the king. उसने राजा के सामने जुपने से मना कर दिया. राइट, लिखना, write your name clearly on the check. चेक पर अपना नाम सपश्ट लिखें. फास्ट, उपवास रखना, I keep fast on Monday. सोमवार को मैं उपवास रखती हूँ. वो हमेशा से एक जंगल में घूनना चाहता था. सेल, बेचना, the dealer will sell the flat to me. दीला वो फ्लेट मुझे बेचेगा. अबे, आग्या मानना, Obey your teachers and other elders. अपने शिक्षकों वो अन्य बड़े बुजूर्गों की आग्या माने. स्ट्रगल, संघर्ष करना. He had to struggle a lot in his initial days. उसने अपने शुरुवाती दिनों में काफी संघर्ष किया है. प्रोजाना 11 Minutes Daily के साथ अंगरेजी सीखने के लिए आज ही सब्सक्राइब करे www.11minutesdaily.com Thanks for watching.